Hello friends, welcome back to my channel दोस्तों मेरा नाम है सौनम प्रजापती और आप देख रहे हैं टीच बिस सौनम आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए सिखाने वाली हूँ How to export animated GIF in after effect ओके, तो दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले एक छोटी से request है अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन दवाना ना भूले तो फ्रेंट चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों यहां पर देखिए मैंने एक छोटा सा एनिमिशन यह बना के रख लिया है मैं इसको जी आइएफ में बनाने वाली हूं सबसे पहले इसको इस आउट कर देती हूं यह देखिए अभी मैं इसको चेंज करती हूं इसकी कॉम की बैल्यू को कंट्रोल के दवाती हूं अभी 90 20 1080 है मैं यहां पर 1080 कर देती हूं ठीक है इसके बाद देखी जाना है आपको मीडिया इंकोडर के अंदर सो मीडिया इंकोडर मैं जाने से पहले फ्रेंट्स एक बात ध्यान रखिए अगर आप CS6 वर्जन यूज कर रहे हैं आफ्टर एपक CS6 तो आपके पास मीडिया इंकोडर भी CS6 होना चाहिए फिलाल मैं यूज कर रहे हूं आफ्टर एपक 2019 तो मेरे पास भी एड़ॉप इंकोडर का 2019 वर्जन है ठीक है तो अम मैं जाती हूं कॉमपजिशन के अंदर एड़ टू मीडिया इंकोडर इसमें हमको बहुत सारी चीज़ेस मिल जाएंगी यह मैंने इसमें इंपोर्ट कर दी है फाइल को तो बस अब कुछी सेकेंड में यह ओपन होने वाली है इसके बाद देखिए यहाँ पर अभी यह वाला बर्जन स्लेक्ट मैं इस पर क्लिक करती हूँ क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा तो अभी मैं इसको कैंसल करती हूँ यह जो मेरा पुराना फ्रेम है मैं इसको डिलीट कर दीती हूँ तो अभी जो नई फ्रेम आई है हमने इंपोर्ट किया वो यह वाली है मैं इस पर क्लिक करती हूँ यह देखिए मैंने इस पर क्लिक किया यहाँ से डाइनामिक लिंक इसके बाद यहाँ से आपको चेंज करना है पॉर्मिट एनिमिटेड जी आई एफ यहाँ से आप देख पाएंगे आपके एनिमिशन का प्रिविउ ठीक है यहाँ से अगर आप क्वालिटी कम करना चाहें तो क्वालिटी कम कर सकते हैं या फिर इसको अंचेक करके आप यहाँ पर साइज को भी कम कर सकते हैं तो फिलाल अभी मैं रखती हूँ full HD size ठीक है इसको जैसा था वैसा ही रहने देते हैं OK कर देती हूँ और इसके बाद कैस देखिए यह custom तो यह वही है ठीक है इसके बाद आपको बताना है save कहां करना है तो मैं एक folder मनाती हूँ यहाँ पे cif का और इसके अंदर मैं इसको save कर देती हूँ और यहाँ पे एक green icon start पे click कर देती हूँ तो देखिए यह render हो गया है ठीक है मैं guys आपको दिखाती हूँ यह कैसा हुआ ठीक है यह देखते हैं हम इसके अंदर जाते हैं और यहाँ पे देखिए यह बनके तयार है मैं एक और चीज करना चाहूंगे guys अभी दालते हैं एक और बार low quality में यह बापस से इसमें composition में जाके add to media encoder करती हूँ यह आ गई है animated GIF format already है और इस बार लेती हूँ guys मैं यहाँ पे 400 by 400 okay by chance कभी कभी ऐसा होता है यह देखिए हम destination इसको कहाँ save करना है बो भी बता देते हैं ठीक है यह मैंने इसको comp2 नाम देती हूँ यह हमारी comp2 low size ठीक है इसको भी render कर लेते हैं अब हम दौनों में देखेंगे difference सो बहुत सारी जागे ऐसा होता है कि हमको low quality चाहिए होती है तो वहाँ पे आप इसको यूज कर सकते हैं तो यह देखिए comp1 high में था 201 kb and 63.2 kb तो I hope guys आप समझ चुकी होंगे मैं आसा करती हूँ दोस्तों आपको वीडियो पूरी तरह से समझ में आ गई होगी और कोई भी question हो तो please नीचे comment करके पूछ सकते हैं and don't forget to like, share and most important subscribe to my channel thanks again bye bye take care